यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्कार। आज एक बड़ी अच्छी खुशखबरी आई BABA Ram Dev की दवा को लेकर, और मैं पिछले कई दिनों से अभियान चला रहा था BABA Ram Dev की दवाओं को, जो CORONIL की, CORONIL नाम से उन्होंने दी है कोरोना की दवा। Ayush मंत्रालय ने उस पर क्लैरिफिकेशन दे दिया है और Ayush मंत्रालय से वो क्लैरिफाई हो गई है और पूरे देश में बिकने के लिए तैयार है। BABA Ram Dev जी ने उस पर अभी-अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने बताया कि देखिए, हमने इस पर क्लिनिकल ट्रायल किया था, Ayush मंत्रालय की जितनी जिज्ञासाएं थीं वो सारी जिज्ञासाएं हमने उनको दी, उनको पूरा क्लिनिकल ट्रायल का जो परमिशन थी, जो, अ, स्टेट Ayush मंत्रालय की तरफ से उनका मेडिसिन रजिस्ट्रेशन था, जो, अ, जयपुर में उस पर क्लिनिकल ट्रायल हुआ, लोगों के पेशेंटों की लिस्ट, हमने सब कुछ Ayush मंत्रालय को दिया था। Ayush मंत्रालय ने ये सब कुछ देखने के बाद, पूरे एक्सप्लेनेशन लेने के बाद ये क्लैरिफाई किया है कि ये दवा जो है, जो जो क्लिनिकल ट्रायल, संसार की ये पहली आयुर्वेदिक दवा है जो कि क्लिनिकल ट्रायल विथ एविडेंसेस हुआ है। वैसे हमारे यहाँ आयुर्वेद हम बचपन से जानते हैं और हम सभी का, हम सब जानते हैं कि हमारे घरों में जो किचन की टेक्नोलॉजी रहती है, जो किचन का, आ, आयुर्वेद रहता है वो हम सब जानते हैं। और गांव देहात में चले जाएंगे तो पत्तों का और झाड़ियों का आयुर्वेद भी लोग जानते हैं। और हमारे देश में ये जो छोटे-छोटे हम पौधे घर में लगाते हैं एलोवेरा जैसे या छोटे-छोटे, उनका भी हम आ, बेस जानते हैं। लेकिन समस्या हमारे देश की ये थी कि संसार में आप जब कोई बात कहते हैं तो उसके पीछे आपको एक एविडेंस चाहिए होता है। हमारे न्यायालय को भी जब कोई सच भी बोल रहा हो तो एविडेंस चाहिए होता है। एविडेंस बेस्ड डिसीजन वो ले सकते हैं, बा-, बाकी वो डिसीजन नहीं लेते। सेम चीज़ एलोपैथिक में है कि एलोपैथिक जब लेकर आते हैं तो वो, अ, उसका क्लिनिकल ट्रायल करते हैं, लेकिन क्लिनिकल ट्रायल उनका जो रहता है वो कुछ ऐसा रहता है कि एक चीज़ पर लाभ देता है लेकिन किसी दूसरी जगह पर वो <coughs> नुकसान देता है। एक जगह पर वो लाभ दे और किसी वो किडनी की दवा दी जाए, लीवर फेल कर दे, लीवर की दवा दे तो ये फेल हो जाए, उसकी दवा दे तो वो फेल हो जाए, और ज़्यादा दवा दे तो मल्टी ऑर्गन फेलियर हो जाता है और जवानी में ही व्यक्ति निकल लेता है। आयुर्वेद का सिद्धांत हमारे यहाँ रहा है और सदैव से रहा है, मैंने पीछे भी उस पर चर्चा की है। आज ये संसार का पहला अवसर है जो इतनी बड़ी महामारी पूरे विश्व में चल रही है, उस महामारी में जितने प्रकार की एलोपैथिक दवाएं हो सकती हैं, चाहे वो एड्स की हो, चाहे वो, अ, कोबोला, ओरोला और जो जो दवाएं हो सकती थी किसी भी प्रकार की, अ, चाहे वो मतलब विभिन्न प्रकार की बीमारियों की अलग-अलग दवाएं चल रही थी जो पूरा विश्व खिला रहा था, जिनकी वजह से उसके रिपरकेशन में बहुत से लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। वो सारी दवाओं का क्लिनिकल टेस्ट नहीं हुआ था, वो सारे एक्सपेरिमेंट डॉक्टर्स कर रहे थे, क्योंकि दवा का क्लिनिकल टेस्ट हो चुका था, डॉक्टर अपने हाथ से लिखता है।
लेकिन ये चूंकि बाबा जी की जो दवा है उसके लिए डॉक्टर्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उस वो सीधा सीधा एक्सपेरिमेंट है और वो एक सप्लीमेंट है, फूड सप्लीमेंट है। पूरा विश्व आज तक आयुर्वेद की दवाओं को फूड सप्लीमेंट की तरह देखता रहा है और उनका मानना था कि लाभ करे तो ठीक, तो मेडिसिन, नहीं तो फूड सप्लीमेंट है। फूड सप्लीमेंट मतलब नुकसान नहीं करेगा। जैसे आप खाना खाते हैं, विभिन्न चीज़ें खाते हैं, वैसे आप खा पी कर उसको पचा लीजिए। जैसे आप हर्ब्स खाते हैं, जैसे आप सब्जी खाते हैं, जैसे आप रोटी खाते हैं, जैसे आप और भोजन करते हैं, वैसे पचा पचू के साफ कर लीजिए और वो पेट में जाएगा तो नुकसान नहीं करेगा। तो इतना अच्छा मेडिसिन जो कि खाओ तो लाभ करे और लाभ अगर ना करे तो एटलीस्ट नुकसान तो बिल्कुल नहीं कर सकता, वो आपको आप आपके शरीर को खराब नहीं कर सकता। इससे अच्छा संसार में कोई और कुछ मिलेगा क्या? हाँ, मैं मोदी सरकार को लेकर उनकी तारीफ करता हूं कि उनका वर्किंग स्टाइल बड़ा अच्छा है। वर्किंग स्टाइल अच्छा है मतलब जब बाबा जी ने दवा निकाली तो वो मेडिसिन मार्केट में जाए उससे पहले तमाम स्टेटों ने उस पर क्वेश्चन मार्क लगाने शुरू कर दिए, खासतौर से कांग्रेस और कम्युनिस्ट स्टेट जहाँ जहाँ हैं, उन्होंने कहा साहब हमारे यहाँ तो BABA Ram Dev को हम एफआईआर करके जेल में डाल देंगे, ऐसी दवा उन्होंने निकाल के दी है। Ayush मंत्रालय में अगर वो विवाद न खड़ा होता, Ayush मंत्रालय ये ना कहता कि आप इसको पब्लिसाइड करना बंद कर दीजिए और ये इसको पहले हमको चेक करवाइए, आईसीएमआर को चेक करवाइए या हमारी टीम को चेक करवाइए और उसके क्लिनिकल ट्रायल और जो जो होते हैं मेडिसिन के, वो मेडिसिन के सारे ट्रायल पूरे हमको बताइए, उसके बाद हम क्लेरिफिकेशन देंगे। अगर ये ना करते तो दवा बहुत ज़्यादा विवादों में हो जाती। एक भी व्यक्ति की अगर मृत्यु हो जाती किसी न किसी कारण, किसी भी कारण से होती, तो मुझे लगता है कि बाबा जी के ऊपर बहुत बड़ा संकट आने वाला था। मोदी की केंद्र सरकार ने बाबा जी को बचा लिया और बाबा जी की इस मेडिसिन को अपने पास मंगवाकर पूरे सर्टिफाइड तरीके से इसको सर्टिफाई करके मार्केट में लाने के लिए उनको क्लैरिफिकेशन दे दिया। इससे लाभ यह होगा, चूंकि Ayush मंत्रालय ने, भारत सरकार के Ayush मंत्रालय ने इस पर अपनी रिपोर्ट दे दी है और इसको कोरोना के केसेस में लाभदायक बता दिया है और क्लिनिकल टेस्ट, टेस्ट उन्होंने जो दिए हैं उनमें हंड्रेड परसेंट उनका रिजल्ट आया, पूरा विश्व समुदाय इससे कन्विंस हो जाएगा। अब सिर्फ एक ही बात रह जाती है कि चाइना के प्रेशर में डब्ल्यू एच ओ कहीं इस पर क्वेश्चन ना लगा दे, और डब्ल्यू एच ओ अगर क्वेश्चन लगाता है तो हम एक सौ चालीस करोड़ लोग हैं और हम एक सौ चालीस करोड़ अपने Ayush मंत्रालय की बात मानते हैं, डब्ल्यू एच ओ जो कह रहा है वो कहने दे, और डब्ल्यू एच ओ के अगेंस्ट में जो कंट्री चले गए हैं एटलीस्ट वो भी इस प्रकार की मेडिसिन अपने यहाँ आयुर्वेद की मेडिसिन इस्टेब्लिश करेंगे। भारत का दबदबा जब योग दिवस के रूप में मनाया गया तो मुझे लगता है कि आज के दिन को, जिस दिन ये दवा का क्लैरिफिकेशन हुआ और मार्केट में आई, Ayush मंत्रालय ने जिस समय सर्टिफाइड किया है इस, और क्लिनिकल टेस्ट की दवा है, आयुर्वेद की पहली क्लिनिकल टेस्ट की दवा है, इस दिन को आयुर्वेद दिन के रूप में मनाया जाना चाहिए, आयुर्वेदा डे।
और आज मुझे लगता है कि जब आप एकादशी का दिन है आज, आज आप अगर आयुर्वेदा डे बनाएंगे तो पूरे विश्व में इसकी स्थापना होगी। जैसे आपने पीछे 21 जून का दिवस योग दिवस के रूप में मनाया है, वैसे ही आप आज आयुर्वेदा दिवस के रूप में मनाइए, क्योंकि पूरे विश्व में महामारी फैली हुई है और कोई भी सर्टिफाइड क्लिनिकली आइडेंटिफाइड मार्केट में दवा छोड़ दीजिए, अभी तो रिसर्चें भी नहीं हुई हैं। ऐसी परिस्थितियों में एक क्लिनिकली ट्राइड, वेरीफाइड, मंत्रालय के द्वारा सर्टिफाइड और मंत्रालय के द्वारा आईसीएमआर के द्वारा, मुझे लगता है मंत्रालय गई होगी तो आईसीएमआर जरूर गई होगी, और वहां से जिसका वेरिफिकेशन क्लैरिफिकेशन आया हो, ऐसी मेडिसिन वर्ल्ड वाइड भारत को एस्टेब्लिश करेगी। मुझे लगता है कि ये सब जो परिस्थितियां दिखाई दे रही हैं, चाहे वो चाइना विवाद दिखाई दे रहा हो, चाहे वो CORONIL की दवा दिखाई दे रही हो, चाहे वो सीएए का कानून दिखाई दे रहा हो, चाहे पीओके पर भारत का सर्जिकल स्ट्राइक दिखाई दे रही हो, चीना का, चीन का अलग थलग होना दिखाई दे रहा हो, चीन अपने ही जाल में फंसता दिखाई दे रहा हो और विश्व में हमारी स्थापना कर रहे हैं, कर रहा है ये सारा का सारा प्रकरण। हमें लगता है कि हम विश्व में अब भारत के एक एक बच्चे को, जो आज की टेक्नोलॉजियां चल रही हैं, जैसे आज के ऐप टेक्नोलॉजी चल रही है, IT technology चल रही है, इतना सार्वजनिक कर देना चाहिए कि जैसे भारत में आयुर्वेदा सार्वजनिक था, अब वो नई मॉडर्न टेक्नोलॉजी से उन्होंने आयुर्वेदा को डी रिकॉग्नाइज करते हुए एलोपैथी को रिकॉग्नाइज किया, और हमारे यहाँ बच्चे बच्चे को घर घर को मालूम था मेथी कब खाई जाती है, ये कब खाया जाता है, प्याज कब खाया जाता है, लू लगे तो क्या होता है, लहसुन कब खाया जाता है, ये सब कुछ हमारे यहाँ पता है, हल्दी और, और नमक का सारा हिसाब। तो इतना सार्वजनिक IT field को कर देना चाहिए कि हिंदुस्तान में बच्चा बच्चा एक्सपेरिमेंट कर सके, और इस पर से जितने प्रकार के रिस्ट्रिक्शंस हैं भारत में, वो सारे रिस्ट्रिक्शन सरकार को हटा हटाकर इसको सार्वजनिक टेक्नोलॉजी घोषित कर दीजिए। जैसे ज्योतिष शास्त्र हमारे यहाँ जो खगोल शास्त्र संसार में लोग देखते हैं, वो ज्योतिष शास्त्र में एक एक चीज हमको मिलती है, हमारे वेद वैदिक शास्त्रों में वो एक एक चीज मिलती है। यहां से ग्रहों की दूरी, उपग्रहों की चाल, उपग्रहों के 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 असर और हमारी बॉडी पर असर, पेड़ पौधों पर असर, खेती पर असर, समाज पर असर, मौसम पर असर, ये सब ज्योतिष शास्त्र किसी न किसी तरह से आपको एक्सप्लेन करती है। ज्योतिषाचार अच्छा चाहिए। और ये जो खगोल शास्त्र है, जो टेलीस्कोप लगा लगा कर बताते हैं कि आज ये ग्रहण पड़ेगा, वो सब कुछ आपके पंचांग में आज के दस हजार वर्ष क्या बाद क्या होगा वो भी लिखा हुआ है। इतनी सार्वजनिक हो गई कि लोगों को विश्वास खत्म हो गया ज्योतिष पर। इतना खगोल शास्त्र सार्वजनिक हो गया कि घर घर में बच्चा बच्चा, माताएं, हमारे घर में, मैं बहुत छोटा था, मेरी माँ बहुत पढ़ी लिखी नहीं है उस समय की, बारहवीं पास रही होगी, लेकिन मेरी माँ बता देती थी आज इस पर गेरू लगाना है और इस ये करना है, आज ये जो गाय है ये गर्भवती है, इसको ऐसे करके बांध कर रखना है, किसको बाहर जाना है किसको नहीं जाना, ग्रहण में क्या करना नहीं करना, ये सब कुछ वो बता देती थी और दिन याद रखती थी कि आज ये शुक्ल पक्ष का फला फला दिन है, आज ऐसा होगा, शुक्ल ये ये इसका ऐसा है दिन ऐसा होगा। इतनी सार्वजनिक खगोल शास्त्र और उसके बॉडी पर इंपैक्ट, बॉडी के एक एक पोर्शन पर इंपैक्ट।
वैसे ही आयुर्वेदा के विषय में भारत में बहुत सार्वजनिक है, बस उसका जो है क्लिनिकल ट्रायल जिसको वो कहते हैं एविडेंस बेस्ड, वो नहीं था, वो बाबा जी ने आज करके दिखाया और मंत्रालय ने उसको अप्रूव्ड करके संसार में भारत की दाग जमाई है। वैसे ही मैं चाहता हूं कि केवल एक फील्ड जो खगोल शास्त्र उस समय की हुआ करती थी, आयुर्वेद उस समय की हुआ करती थी, आज की तारीख में कम्युनिकेशन सिस्टम और आज की तारीख में IT field केवल एक रह जाती है। मुझे लगता है सरकार अगर उस पर कॉन्सेंट्रेट कर जाए तो विश्व में हमको स्थापित करने के लिए कोई रोक नहीं सकता। हम केवल इतना सा काम और कर लें कि जितने विदेशी ऐप हैं, जितने विदेशी IT field के आ, मेल हों, चाहे वो जो यूट्यूब हो, चाहे ये हो, इनको किसी तरह से भारत से बाहर कर लें और ये सब कुछ इसका ऑल्टरनेट एटलीस्ट भारत में बना कर देते हैं। मुझे लगता है कि हमारे देश में सब कोई ऐसा करेगा। आज इतना उत्साह का दिन है, इस, इस मेडिसिन के माध्यम के, के माध्यम से भारत पूरा उत्साहित है। मुझे लगता है पूरे भारत को इस पर जश्न मनाना चाहिए और आज के दिन को योगा दिवस के रूप में मनाना चाहिए। और मेरी बात याद रखिएगा, IT field में हमको ये सब कुछ स्टैब्लिश करना है, बहुत आगे निकलना है। केवल IT field आपके हाथ से रह गई है। IT field जिस समय आप अपने हाथ में ले लेंगे, हमारे लोग अमेरिका में काम करते हैं, हमारे लोग दूसरी जितनी संसार की IT field की बड़ी कंपनियां सब में काम करते हैं, बस हमारे लोग हमारी कंपनियों में भारत के पेटेंट में भारत में वो स्टैब्लिश करते हैं। इतना सा स्वप्न माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी देखा और पूरा देश देखता है। मैं, <clears throat> मैं समझता हूं कि IT के लोग उस पर इनिशिएट करेंगे। हमने भी <clears throat> हमने भी उस बात को पूरा करने के लिए एक आ, एडू भारत नाम की कंपनी स्टैब्लिश की और एक MMD education research foundation establish की। जनवरी में ही, इसी साल जनवरी में 2020 में स्टैब्लिश हुई थी। उसका सर्टिफिकेट आया था फरवरी में। उसके बाद ये कोरोना के चक्कर में सब कुछ बंद हो गया, नहीं तो हमने वो रिसर्चों रिसर्च करने के लिए राष्ट्रवादी जो जितने भी IT field के लोग हैं, चाहे वो थोड़ा-थोड़ा जानते हों, उनका सहयोग लेने के लिए और उनको एक प्लेटफॉर्म देने के लिए ये कंपनी बनाई है। मुझे लगता है कि हमारे देश में हमारी इन तरह की कंपनियों का जाल बिछ जाएगा और हमारे यहाँ टेक्नोलॉजी इतनी इतनी आसान हो जाएगी कि हर व्यक्ति कंप्यूटर पर बैठे और बोले कि मैं एक ऐप बनाकर लॉन्च कर देता हूँ, मैं ये एक साइट बनाकर लॉन्च कर देता हूँ, मैं ये एक एप्लीकेशन बनाकर लॉन्च कर देता हूँ। इतनी आशीर्वाद भारत का, भारत के लोगों का, भारत को चाहिए। मुझे लगता है कि सब लोग सहयोग करेंगे। धन्यवाद। फिर से आज के दिन को योगा दिवस के रूप में मनाया जाना चाहिए, <clears throat> आज के दिन को आयुर्वेदा दिवस के रूप में मनाया जाना चाहिए। इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासेस का लाभ ले सकता है।